हेलो गाईज कैसे हैं आप सब तो दोस्तों जैसे कि आप सब को पता है कि इंडिया में अभी कोरोना वाइरस से बचने के लिए 21 दिन का लोगडाउन चल रहा है और इन कुछ दिनों में एक एप्लिकेशन है जो ट्रेंड कर रहा है और नमबर वन पे आ गया है और इस एप्लिकेशन को इस एप के बारे में आज मैं बताने वाला हूँ इस एप को आप किस तरह यूज कर सकते हो और किस काम आपके आ सकता है क्या हेल्प आपको मिल सकती है इस एप्लिकेशन से तो आज की इस वीडियो में यही बताऊंगा जो सबसे ज़्यादा यूज अप्लिकेशन कुछ दिनों से हो रहा है इस कोरोना वाइरस की वज़ा से ये अप्लिकेशन बहुत पॉपुलर हो गई है बहुत पॉपुलर हो चुकी है इस टेम पे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको बता देता हूँ इस एप का नाम क्या है इस एप का नाम है जूम जूम एक वीडियो कॉन्फरेंसिंग एप्लिकेशन है एक क्लाउड कॉन्फरेंसिंग एप्लिकेशन है और इस app की मदद से आप जो video conferencing है वो कर सकते हो और सबसे खासियत इस app की यही है कि आप 50 लोगों को एक साथ video conferencing कर सकते हो क्योंकि इस corona virus की वज़ा से इंडिया में बहुत से business, बहुत से काम बंध है और बहुत सी company ने अपने employees को कहा है कि वो work from home करें और work from home के लिए यह application best है और work from home करने के लिए meetings के लिए video conferencing का सहारा लिया जाता है और video conferencing के लिए यह application best है क्योंकि 50 लोगों को एक साथ आप video conferencing कर सकते हो इस application की help से तो पिछले कुछ दिनों में जब से coronavirus शुरू हुआ इंडिया में यह worldwide 100 million से ज़्यदा डाउनलोड हो चुकी है यह application और साथ में इसका benefit यह है कि आप 50 लोगों को एक साथ video conferencing कर सकते हो और इसका जो फायदा है आप उठा सकते हो work from home में ठीक है इसके लिए आपको हाँ google duo पे भी कुछ 10 से 12 लोगों को आप कर सकते हो लेकिन उसका उससे ज़्यदा तो आप इस पे कर सकते हो और पिछले कुछ दिनों में इस application ने facebook, twitter और यह जो tik-tok है इनको भी पीछे छोड़ दिया और number one पे आ गया है तो बहुत ज़्यदा popular हो चुका है coronavirus की वज़ा से zoom application तो अगर आप भी work from home कर रहे हो और आपको भी इस application की जरूरत है video conferencing वगएरा meeting आपको भी करनी है या करना चाहते हो तो आप इस app को use कर सकते हो आपको play store में यह app मिल जाएगी वहाँ पे आप zoom सर्च करके लिखोगे तो आपको यह app मिल जाएगी और आप इसको download गर के use कर सकते हो तो पिछले कुछ दिरों में बहुत ज़्यदा popular हो चुका है यह app और बहुत ज़्यदा use हो रहा है इंडिया में worldwide तो इसके 100 million से ज़्यदा download हो चुके हैं तो बस आज की इस वीडियो में आपको यही बताना था कि जो यह application popular हो रहा है आप इसका कैसे use कर सकते हो I hope इस वीडियो से आपको कुछ ने कुछ help मिली होगी तो बस आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए bye bye